नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। कुछ सप्ताह पहले अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने AIMIM अध्यक्ष और हैदराबाद के सांसद असदुद्दीन ओवैसी के खिलाफ क्रिमिनल कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग्स शुरू करने के लिए अपनी सहमति देने से इनकार कर दिया। Venugopal's permission had been sought by a person who is part of the Sangh Parivar's political ecosystem. आवेदक के हिसाब से ओवैसी ने विनायक दामोदर सावरकर को महात्मा गांधी की हत्या के लिए दोषी ठहराते हुए सुप्रीम कोर्ट की कंटेम्प्ट की थी। ओवैसी का क्या दावा था जिससे संघ परिवार से जुड़े लोग तिलमिला गए थे? The firebrand Hyderabad MP waded into controversy after Defence Minister Rajnath Singh's contentious claim that Savarkar sought mercy from the British on Mahatma Gandhi's advice. Owaisi ने क्या कहा था? कपूर कमीशन आयोग ने सावरकर को गांधी जी की हत्या की साजिश का हिस्सा होने का दोषी ठहराया था। जाँच आयोग सुप्रीम कोर्ट के बराबर नहीं है। Commission of inquiry is not equivalent to a Supreme Court, ये तो सभी जानते हैं। फिर ये भ्रम क्यों, और ये कौन सा जाँच आयोग था जिसने सावरकर पर उंगली उठाई थी? इतिहास बहुत जटिल है, इसके परतों में जाने के लिए धैर्य रखना होगा। Venugopal's letter of denial of permission to initiate contempt of court proceedings against Owaisi refers to a Supreme Court verdict and the Justice Kapoor Commission inquiry report separately. निर्णय सुप्रीम कोर्ट का मार्च 2018 का, उनका आदेश और कपूर आयोग 1969 का है। ये दोनों को डिस्टिंक्टली देखना बहुत जरूरी है। 2016 में दायर एक याचिका पर सुनवाई के बाद सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था। याचिका में दो प्लीज थी, एक कि गांधी जी चार गोलियों से मारे गए थे या तीन से, जैसा कि अब तक माना जाता है। दूसरी बात जो प्ली थी, क्या कपूर आयोग की रिपोर्ट को लगभग 50 वर्षों की अवधि के बाद फिर से रीओपन करना चाहिए?
In March 2018, the Supreme Court turned down both the pleas. But after Owaisi's statement, the same person wrote to the Attorney General. Petitioner को ना केवल ओवैसी से बल्कि कपूर आयोग की रिपोर्ट से भी दिक्कत है। कपूर आयोग की रिपोर्ट पर कुछ भी नकारात्मक या फिर नेगेटिव ना कहने के सुप्रीम कोर्ट का फैसला संघ परिवार की परेशानी का कारण है। The Supreme Court in its March 2018 judgment clearly stated that it neither believed on the fourth bullet theory nor did it wish to re-examine the Kapoor Commission report. The Kapoor Commission report thereby continues to exist as it has done all these five decades. The exact words on the latter were, we are not inclined to enter into the correctness or fairness of the findings in this report. This report meaning the Kapoor Commission report. That would be another exercise in futility and would nonetheless fan new fires of controversy. Supreme Court ने क्रिमिनल केस में सावरकर को तो बरी कर जाने पर सवाल नहीं उठाया, लेकिन साथ ही कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने कपूर आयोग की रिपोर्ट को गांधी हत्याकांड केस के एक ऑल्टरनेटिव दृष्टिकोण के रूप में रिकॉर्ड में रहने की अनुमति दी। Owaisi referred to this report while pointing fingers at Savarkar. इसीलिए कपूर आयोग और उसकी रिपोर्ट महत्वपूर्ण हो जाती है। लेकिन सबसे पहले कपूर कमीशन के रिपोर्ट के ऊपर बात करने के पहले गांधी हत्याकांड और मुकदमे में एक नजर डालते हैं। There were 12 accused but one turned an approver. आरोपियों में शामिल थे नाथूराम गोडसे, नारायण आप्टे, विष्णु करकरे, मदनलाल पहवा। इन्होंने 20 जनवरी 1949 को गांधी जी पर बॉम्ब से मारने की कोशिश की थी। शंकर किस्तैया, गोपाल गोडसे जो नाथूराम के भाई थे, सावरकर और दत्तात्रेय परचुरे। विशेष न्यायालय का गठन किया गया था और इसकी बैठकें लाल किले के अंदर हुई। सुनवाई 1 दिसंबर 1948 को शुरू हुई और एक महीने तक जारी रहा। फैसला 10 फरवरी 1949 को सुनाया गया। गोडसे और नारायण आप्टे को फांसी की सजा सुनाई दी गई।
विष्णु करकरे, मदनलाल पहवा, गोपाल गोडसे, शंकर किस्तैया और डॉक्टर परचुरे को आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई। सावरकर को बरी कर दिया गया सबूत के अभाव पर। बाद में कुछ अन्य को बरी कर दिया गया। गोडसे और आप्टे को 15 नवंबर 1949 को अंबाला जेल में फांसी दी गई। गोपाल गोडसे, मदनलाल पहवा, विष्णु करकरे को अक्टूबर 1964 में रिलीज किया गया। 12 नवंबर 1964 को 15 दिन के अंदर पुणे में एक धार्मिक कार्यक्रम का आयोजन किया गया उनकी रिहाई का जश्न मनाने के लिए। समारोह में जीवी केतकर, ये बाल गंगाधर तिलक के पोते थे और मराठी के प्रमुख पत्रकार भी, इन्होंने एक चौंकाने वाला खुलासा किया। वास्तविक घटना से छह महीने पहले नाथूराम गोडसे ने उन्हें गांधी को मारने के अपने विचारों का खुलासा किया था। केतकर ने कहा कि उन्होंने ये जानकारी बालू काका कानिटकर को दी, जिन्होंने इसे बॉम्बे स्टेट के उस समय के चीफ मिनिस्टर बीजी खेर को पास कर दिया। The Indian Express commented adversely on Ketkar's conduct and his foreknowledge of Gandhi's assassination. Ketkar was arrested. It said, the Indian Express, that this added to the mystery of the circumstances preceding Gandhi's assassination. Indian Express ने रिपोर्ट में आगे लिखा, several of those present offered puja to the photograph of Nathuram Godse. Speakers on the occasion, importantly, ध्यान देने वाली बात है, also included a noted RSS leader of the region. Bharat के पार्लियामेंट में और महाराष्ट्र विधानसभा के अंदर हंगामा हो गया। कहा गया जानकारी के बावजूद कुछ एक्शन नहीं लिया गया था गांधी जी को बचाने के लिए। राज्यसभा में बहुत गरम बहस हुई। होम मिनिस्टर गुलजारी लाल नंदा ने कहा, Ketkar repeated the statement substantially at another meeting held on the 15th of November 1964 to mark the death anniversary of the assassin of Mahatma Gandhi. As both Balu Kaka Kanitkar and B.G. Kher are no longer alive, it has not been possible to verify Ketkar's claim of communicating knowledge of intention to assassinate Gandhiji to the Chief Minister.
Nanda also said, it is amazing that an act so revolting to human decency and the highest values cherished by this ancient land since the dawn of time should hold an appeal even to a minuscule section of people. वाकई त्रासदी है। पचपन साल बाद गांधी जी के हत्यारों का ग्लोरिफिकेशन करने वालों की संख्या अब कम नहीं है। संसद में भी ऐसे लोग हैं। बहस के दौरान चंद्रशेखर, जो बाद में जाके भारत के प्रधानमंत्री बने, उन्होंने पूछा, why did not the government move in the matter, take action against persons trying to glorify a person who is the symbol of political anarchy and shame? क्यों नहीं किया कुछ action? This is the supreme affront that the Indian nation can face, that the assassin of the father of the nation is being glorified as a martyr, and indirectly people are inciting this cult of violence and political assassination to continue. I wonder, उन्होंने आगे कहा, why the Home Ministry here and the government of Maharashtra did not move in the matter and arrest all those persons. 2014 से हमने संघ परिवार के नेताओं और उनके सपोर्टर्स को नियमित रूप से गोडसे का डेफिकेशन करते हुए देखा है। गोडसे का मंदिर बनाने की भी चर्चा हुई है। उसी राज्यसभा के डिबेट में the famous Communist Party of India leader Bhupesh Gupta asked, I should like to know the position of the government in the matter. At the time of the assassination of Gandhiji, there was a feeling abroad that there had been some dereliction of duty somewhere, that he had not been given the kind of protection which should have been given to him. Now, this is a startling revelation after all. A person, referring to Ketkar, publicly states that the intention to murder was communicated to him and he communicated this through an intermediary to the Chief Minister of Bombay. What was the Bombay government doing at that time? Bhupesh Gupta asked, we would like to know whether the Bombay government and the central government and the intelligence agencies had any inkling or indication with regard to such things.
पब्लिक प्रेशर की वजह से, जो इस डिबेट की वजह से हुआ, प्लस जनता के बीच में भी जो उस समय जो बहस हो रही थी, जो चर्चा हो रही थी, उसकी वजह से मार्च 1965 में गुलजारी लाल नंदा ने गोपाल स्वरूप पाठक को इंक्वायरी कमीशन के हेड के तौर पर अपॉइंट किया। वे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट के वकील थे। Later on, Pathak became a central minister in November 1966. He eventually even went on to become the Indian vice president. As a result, because, uh, Pathak became a minister, Jeevan Lal Kapoor, a retired Supreme Court judge, was appointed the head of the Commission of Inquiry. तीन साल में कपूर आयोग ने 101 गवाहों और 407 दस्तावेजों की जाँच की। The Kapoor Commission, now this is very important, had 162 sittings and traveled to Mumbai, Delhi, Nagpur, Dharwad, Pune, Baroda and Chandigarh. उल्लेखनीय है, Kapoor Commission was provided evidence not previously produced in any court. विशेष रूप से सावरकर के दो करीबी सहयोगी की गवाही उनके सामने प्रस्तुत की गई। After scrutinizing all this, Justice Kapoor concluded, it's a very ominous and an important statement. All these facts taken together were destructive of any theory other than the conspiracy to murder by Savarkar and his group. Supreme Court में वकील अनिल नौरिया ने हिंदू अखबार में लिखा है, Morarji Desai, then Bombay's Home Minister, was asked in the trial by Savarkar's lawyer about his reasons for directing a close watch on Savarkar's house and his movements after the bomb incident 10 days before the murder. Desai countered, Shall I give you my reason? It is for Savarkar to decide whether I should answer. I am prepared to give my reason. Upon this, Savarkar's lawyer said, I withdraw my question. आप सोचिए, सावरकर के वकील ने इतना अहम डिफेंस क्वेश्चन को क्यों विड्रॉ किया? क्या दाल में या उनके दिल में कुछ काला था?
2015 में गांधी हत्याकांड की अधिक जानकारी के लिए एक आरटीआई आवेदन दायर किया गया। अपने रूलिंग में कमीशन ने कहा, several writings have raised doubts about the assassination of Gandhi, the conspiracy before it, earlier attempts on his life, absconding nature of the accused, acquittal of some accused, lapses in security, lack of further investigation, even after new information was disclosed about the conspiracy, and so on. The people have the right to information to clear the above doubts. केंद्रीय सूचना आयोग ने पीएमओ को निर्देश दिया, महात्मा गांधी के संबंध में अप्रोप्रिएट पॉलिसी फॉर्मुलेट किया जाए ताकि उनकी हत्या की जांच, ट्रायल, पनिशमेंट, ऑफिशियल कम्युनिकेशन और कपूर आयोग के रिकमेंडेशंस पर की गई कार्रवाई पर इजी टू यूज आर्काइव्स बनाई जाए। Similar directives were given to the Home Ministry, Parliament Secretariat, Supreme Court, Delhi Police and even the National Archives of India. मैंने उड़ीसा में बोलांगी डिस्ट्रिक्ट के जो आरटीआई आवेदक थे हेमंत पांडा से बात की, अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया गया है। The importance of the कपूर कमीशन रिपोर्ट lies in its divergent conclusion from the official investigation, trial and judgment. आज के भारत में महत्वपूर्ण है कि इस रिपोर्ट के कंक्लूजन्स को कोई अदालत पलट ना दे। सुप्रीम कोर्ट का 2018 का फैसला, ओवैसी के खिलाफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की इजाजत देने की अटॉर्नी जनरल का इनकार, इस मुश्किल घड़ी में बहुत छोटी राहत है, परंतु ये हमें मौका देता है कपूर कमीशन के कंक्लूजन्स को दोबारा समझने का। कुछ भी हो जाए, the needle of the suspicion that Justice Jeevan Lal Kapoor in his report, which is available in the public domain on the internet, it was turned by him towards सावरकर and it will forever remain in his direction. Namaskar.